पिहोवा शहर थाना में एक व्यापारी से फोन पर किसी अग्यात व्यक्ती ने फोन कर 25 लाग की फिरोती की मांग की है रुपे नहीं देने की सूरत में पूरे परिवार को जान से मारने की धम की दी है पिहोवा अनाज मंडी के व्यापारी अमित कुमार ने बताया कि कल रात किसी अग्यात व्यक्ती ने उसको फोन कर 25 लाग की मांग की है अगर उसने रुपे नहीं दिये तो पूरे परिवार को जान से मारने की धम की दी है फिरोती मांगने वाले ने अपने आपको विरेंद्र गोन बताया है जिसकी शिकायत उसने पिहोवा पुलिस थाने में की है पुलिस ने मामला दर्ज कर जाच शुरू कर दी है पिहोवा से यगे दत्शास्त्री की रिपोर्ट मेरा नाम अमित कुमार जी फादर नेम शिरी रांगोपा जी चोवन नाजमंडी प्योगा का रहने वाला हूं जी रात लगबग सवा साथ वजे साथ पच्चिस पर मेरे पास एक अज्यात नंबर से पून आया जिस ने अपनो नाम भजिंदर कोंग के नाम से बताया उसे अजनम से 25 रफैफिरी मांग आज मेरे परिवार को जान से मारने की दम्तिशी इजिए मेरा परिवार पुरी तरह से सहमा हुआ है, मैंने पुलिस को लिखित शेकायत दिये जी, मैं परशासन से यही मांग करता हूँ जी, जल्दी से जल्दी कारवाई करके और उस पखड़ा जये जिससे की भैका माहुल खतम हुआ